कहना है कि पवन सिंह ने अपने अब तक के करियर में जो भी भोजपुरी गाने गाए हैं, उन गानों में कई गाने ऐसे भी हैं जो आपत्तिजनक गाने हैं, महिला विरोधी गाने हैं और उन गानों से बंगाल की महिलाओं की अस्मिता तार तार। कई नेताओं ने पवन सिंह को हटाने के लिए अमित शाह और जेपी नड्डा को लेटर पवन सिंह को पार्टी की तरफ से कहा गया कि वो ट्वीट करके चुनाव लड़ने से खुद मना करें। देखिए, जब पवन सिंह बंगाल की महिलाओं के ऊपर गाने गाते थे, उस वक्त पवन सिंह को इस बात का अंदाजा भी नहीं होगा कि पवन सिंह के यही सारे गाने उनके लिए एक दिन काल बन जाएँगे और जिस टिकट के लिए पवन सिंह 10 साल से इंतजार कर रहे थे, उस टिकट के मिलने के 24 घंटे के अंदर पवन सिंह उस टिकट को रिजेक्ट कर देंगे और आसनसोल से चुनाव लड़ने से साफ-साफ मना कर देंगे। अब हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से पूरी बात समझाते हैं और बताते हैं कि पवन सिंह के टिकट लौटाने के बाद सोशल मीडिया पर पवन और उनके पुराने गाने अचानक से चर्चे का विषय क्यों बन गए। आखिर पवन के पुराने गाने और टिकट का चुनाव से क्या लेना देना। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे और आप देख रहे हैं Sach Talks. जब से पवन सिंह ने आसनसोल से चुनाव लड़ने से मना किया है, तब से पूरे सोशल मीडिया पर सिर्फ एक ही चर्चा है कि पवन सिंह के खुद के भोजपुरी गाने ही उनके लिए अड़चन बन गए। वो कैसे? तो लोगों का कहना है कि पवन सिंह ने अपने अब तक के करियर में जो भी भोजपुरी गाने गाए हैं, उन गानों में कई गाने ऐसे भी हैं जो आपत्तिजनक गाने हैं, महिला विरोधी गाने हैं और उन गानों से बंगाल की महिलाओं की अस्मिता तार तार हो रही है। ऐसे में विरोधी दल इसे बंगाल की अस्मिता और बंगाली महिलाओं के अपमान से जोड़ रहे थे और इस पर पार्टी को जवाब देना भारी पड़ जाता। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जैसे ही पवन सिंह को टिकट मिला तो इसका सबसे ज्यादा विरोध पार्टी के अंदर ही हुआ और कई नेताओं ने पवन सिंह को हटाने के लिए अमित शाह और जेपी नड्डा को लेटर लिख दिया। जानकारी के मुताबिक उनके टिकट मिलने से पार्टी कार्यकर्ता नाराज थे और लोगों ने कहा कि पवन सिंह को टिकट मिलने से महिलाओं के खिलाफ अत्याचार पर स्टैंड भी कमजोर पड़ जाता, वो भी ऐसे समय में जब बीजेपी संदेश खाली में महिलाओं के खिलाफ हुए अत्याचार के लिए मोर्चा खोले हुए है। ऐसे में एक ऐसे व्यक्ति को टिकट देना जिसने बंगाल की महिलाओं को लेकर अभद्र गाने बनाए हो, आपत्तिजनक गाने गाए हो, पार्टी के लिए नुकसानदेह हो सकता था। इतना ही नहीं, खबर यह भी है कि पार्टी ने सब चीजों का आकलन करने के बाद इस सीट पर महिला को टिकट देने का मन बना लिया है ताकि नारी शक्ति वंदन के अभियान को बल दिया जा सके। सूत्रों के मुताबिक पवन सिंह को पार्टी की तरफ से कहा गया कि वो ट्वीट करके चुनाव लड़ने से खुद मना करे। ऐसे में पवन सिंह ने बिना सोचे समझे समय भी नहीं लिया और खुद ट्वीट करके चुनाव लड़ने से मना कर दिया। हालाँकि सूत्रों की माने तो अगर पावर स्टार आसनसोल से चुनाव लड़ते तो उनकी जीत पक्की थी। पार्टी के सर्वे में इस बात की जानकारी सामने आई थी, लेकिन अब पता चला कि अगर वो चुनाव लड़ते तो बीजेपी को एक सीट की वजह से पाँच सीटों को नुकसान उठाना पड़ सकता था। इसकी सबसे बड़ी वजह है पवन सिंह के पुराने गाने।
अब हम आपको पवन सिंह के उन गानों के बारे में बताते हैं जिन गानों को लेकर कहा जा रहा है कि इन गानों की वजह से पवन सिंह को टिकट वापस करना पड़ा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उस गाने के बारे में जो गाना आज से आठ महीने पहले गणनायक एंटरटेनमेंट से आया था। इस गाने में पवन सिंह ने गाया है कि एगो चुम्मा नाची खैबू ओठ ललिए से तले जाके सवतिन बंगलिए से। और इस गाने पर आठ महीने के अंदर 140 मिलियन से ज्यादा व्यूज है। इसके अलावा एक और गाना है जिस गाने का नाम है बंगाल वाली माल, और ये भी पवन सिंह ने गाया है। एक और गाना है जिसका टाइटल है बंगाल के पानी। और ऐसे जाने कितने गाने हैं पवन सिंह के जो उनके लिए काल बन गए। और उन गानों के लिए कहा जा रहा है कि पीएम मोदी एक तरफ तो नारी शक्ति के बारे में बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वहीं दूसरी तरफ स्त्री द्वेषी महिला के साथ दुर्व्यवहार करने वाले, महिला विरोधी गाना गाने वाले लोगों को चुनावी मैदान में उतारते हैं। लोगों ने यह भी कहा कि पवन सिंह का अपनी पत्नी से लंबे समय से विवाद चल रहा है। इसके अलावा भोजपुरी अभिनेत्री अक्षरा सिंह ने भी पवन सिंह के ऊपर कई गंभीर आरोप लगाए थे। ऐसे में विरोधियों का कहना था कि पार्टी पवन सिंह को टिकट कैसे दे सकती है, जो अपने गानों में महिला विरोधी बातें करता हो, जो अपने गानों में महिलाओं के साथ अश्लील हरकतें करता हो, जो अपने गानों में बंगाल की महिलाओं को निशाना बनाता हो। ऐसे में पवन सिंह की उम्मीदवारी के बाद महिला अस्मिता और सम्मान का मुद्दा उठने पर पार्टी को निश्चित रूप से नुकसान हो सकता था। ऐसे में विवाद बढ़ना पार्टी के हित में नहीं था। इसका असर बंगाल के साथ ही बिहार के सीमावर्ती राज्यों में भी देखने को मिल सकता है। तो कुल मिला जुलाकर कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि पवन सिंह के साथ जो कल हुआ उसे भोजपुरी के सारे छोटे बड़े कलाकारों को सीख लेने की जरूरत है। चाहे आप कोई भी गाना गाएं, आप कोई एल्बम सॉन्ग लाएं, चाहे आप कोई फिल्म करें, तो इस बात का ख्याल जरूर रखें कि आप जो कर रहे हैं उसका परिणाम कभी आगे चलकर आपके लिए भयावह ना हो जाए। आप जो कर रहे हैं उसका खामियाजा आपको भुगतना ना पड़े और कहीं ऐसा ना हो कि आपके गाने, आपकी फिल्में आने वाले समय में आपके लिए ही काल बन जाए और आपके साथ भी वही हो जो कल पवन सिंह के साथ हुआ। क्योंकि बंगाल के महिलाओं पर गाना गाने वाले भोजपुरी इंडस्ट्री से इकलौते पवन सिंह नहीं है जो चुनाव लड़ने की इच्छा रखते हैं। पवन सिंह के अलावा भी भोजपुरी के ऐसे कई कलाकार हैं जो चुनावी मैदान में उतरने वाले हैं और उन्होंने भी बंगाल की महिलाओं के ऊपर कई सारे भद्दे गाने गाए हैं। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।